जैसे कि आज हम आपको कोलीकैल्सीफेरॉल इंजेक्शन के बारे में बताएंगे। इस इंजेक्शन का उपयोग क्या होता है, मरीज को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा कोलीकैल्सीफेरॉल इंजेक्शन मरीज को लगाते हैं। इस इंजेक्शन को कब लगाना चाहिए, कब नहीं लगाना चाहिए, क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है, तब ये इंजेक्शन लगाया जाता है डॉक्टर के द्वारा। इस इंजेक्शन का डोज क्या होता है, इस इंजेक्शन का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये पूरा जानकारी आज हम आपको हिंदी में देंगे। विटामिन डी थ्री का कोलीकैल्सीफेरॉल एक साइंटिफिक नेम है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कब किया जाता है, डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन कब कब मरीज को लगाया जाता है, क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है तब। रिकेट्स की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। रिकेट्स क्या होता है, जब छोटे बच्चे होते हैं उनके बॉडी में विटामिन डी थ्री की कमी हो जाती है, जिसके कारण वो आपने देखा होगा उनके पैर, हाथ या फिर कमर के साइड में काफ़ी ज़्यादा पतला हो जाता है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, पैरों के साइड में, पंजों के साइड में उंगलियाँ एकदम पतली पतली सी रहती हैं, हड्डियाँ एकदम लचीली हो जाती हैं, एक तरफ ही मुड़ जाती हैं, झुक जाती हैं, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन लगाया जाता है, जिससे ये प्रॉब्लम ठीक हो जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग ऑस्टियोमलेशिया की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है। ये समस्या बॉडी में विटामिन डी थ्री की कमी के कारण होता है। ये इंजेक्शन हड्डियों से जुड़ी संबंधित समस्याओं में उपयोग किया जाता है, जैसे हड्डियां कमज़ोर हो जाती है, हड्डियों से किसी भी कर, प्रकार से किसी भी कारण से चोट लग जाता है, या हड्डी टूट जाती है या झुक जाती है या फिर फ्रैक्चर हो जाता है, तब उन सारी समस्याओं में इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा किया जाता है, हड्डियों को एक प्रकार से ठीक रखने के लिए। हाइपोपैराथायरॉयडिज्म की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग तब किया जाता है जब ब्लड में कैल्शियम का लेवल लो हो जाता है, तब उसे हाइपोकैलेमिया कहा जाता है। यानी हम एक प्रकार से कह सकते हैं जब कोई व्यक्ति या किसी भी कारण से उसके शरीर में कहीं पर किसी प्रकार का चोट लग जाता है, हड्डियों से संबंधित चोट लग जाता है, हड्डियां फ्रैक्चर हो जाती हैं, हड्डियां मुड़ जाती हैं, हड्डियां टूट जाती हैं, दरार आ जाता है हड्डियों के बीच में, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन लगाया जाता है। और भी हड्डियों से संबंधित बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन मरीज को लगाते हैं। जैसे कि ये इंजेक्शन का जो डोज होता है, डॉक्टर मरीज की स्थिति और उसके कंडीशन और उसकी दिक्कत और उसकी परेशानी देखकर ये इंजेक्शन लगाते हैं। ये इंजेक्शन इंट्रामस्कुलर लगाया जाता है। अब हम आपको बता दें इस इंजेक्शन का क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया। जैसे कि जो इस इंजेक्शन का साइड इफ़ेक्ट देखा गया है, आपको रेडनेस आ सकता है, जहां पर आपको इंजेक्शन लगा है वहां पर रेडनेस आ सकता है, आपको डिजीनेस की प्रॉब्लम हो सकता है, आपके बॉडी में ईचिंग हो सकता है, आपको हेडेक की समस्या हो सकती है, आपके सिर में दर्द हो सकता है, आपको सुस्ती जैसा महसूस हो सकता है। इसके अलावा और भी साइड इफ़ेक्ट इस इंजेक्शन का देखा गया है। अगर आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से जाकर आप अपनी समस्या बताएं, फिर कोई दवा, कोई इंजेक्शन आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर लें, कोई भी इंजेक्शन, कोई भी दवा कभी भी आप अपनी मर्ज़ी से ना लें।